जंतर मंतर पर न्याय के लिए खिलाड़ी ग्यारह दिन से धरने पर बैठे हैं और आज स्थिति इस तरह की होगी कि पूरे दिन बरसात हुई और बरसात के पहले एक हालात में दिखा देता हूं, देखिए पूरी तरह से टेंट भीग चुका है और ऐसे हालात में जहां लाइट नहीं है और बरसात का जो पानी है वो अंदर तक भर चुका है, इसी हालात में खिलाड़ी धरने पर बैठे हुए हैं। चूँकि कहा जाता है कि खिलाड़ी किसी भी विषम परिस्थिति से जूझने के लिए तैयार रहते हैं और हमारे साथ में sakshi malik है, उनके पति भी हैं अर्जुन अवार्डी सत्यव्रत कादियान जी। कादियान साहब, आपसे बात करते हैं। पहले हालात इस तरह के हैं, ग्यारह दिन आपको यहाँ हो गए हैं, अब कितनी न्याय की उम्मीद अभी बची है?
जी देखिए, वैसे तो हम यहाँ से कहीं जाने नहीं वाले, बारिश आ जाए या कुछ आ जाए, हमारा तो यहाँ रहना है, चाहे हम भीगे मरे यहीं मर जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं बस यही कहना चाहूँगा कि आप देखिए देश के जो इतने महान खिलाड़ी हैं वो किस स्थिति में है, और हमारे पास ना हमारा मंच लगने दिया जा रहा, ना हमारा टेंट लगने दिया जा रहा, और इतनी गंदगी और बारिश की वजह से इतने बेहाल हैं हम। तो मैं तो यही करूँगा सबसे कि भाई आइए, सपोर्ट कीजिए जिस भी वे में आप लोग सपोर्ट करना चाहें, और सरकार से भी यही कहूँगा कि भाई सुनो, देखो कैसे हालात हैं हमारे, कब न्याय कब मिलेगा।
दुख हो दुख होता है जब इस तरह की स्थिति में इंटरनेशनल खिलाड़ियों को, आप लोगों को अगर ऐसी परिस्थिति में भी बैठना पड़े एक वो न्याय के लिए।
बस जी अब तो यही महसूस हो रहा है हमारा कोई नहीं है <laughs> हम बस परेशान हैं यहाँ लोग, और बस यही अपील है भाई न्याय दिलाने में हम आप लोग आइए, हमारा सहयोग कीजिए ना, हमारे पास कोई सुविधा आने दी जा रही है यहाँ पे, बस जो है वो है, पर डटे हुए हैं।
देखिए बिल्कुल खिलाड़ी हैं, हालांकि मनोबल मजबूत है, लेकिन कहीं ना कहीं जब परिस्थितियां इस तरह की हो जाएं तो मनोबल टूटता भी होता है कई बार, और इसी का जिक्र भी कर रहे हैं कादियान साहब। sakshi malik हमारे साथ में। मलिक मलिक जी, साक्षी जी, आज पीटी उषा भी आई थी यहाँ, जिक्र पहला भी हुआ क्योंकि जब यहाँ से जा रही थी तो मीडिया भी उनसे पूछना चाह रही थी, क्या बातचीत हुई आपकी?
अ, देखो, वो हमारे समर्थन में आई थी और उन्होंने ये भी बताया कि जो भी मेरा ये कहने का मतलब नहीं था, मीडिया ने उसको गलत तरीके से डाइवर्ट करके लिखा, मेरा वो कहने का मतलब नहीं था। तो वो अपना हमारा मतलब हमें समर्थन करने के लिए आई थी वो।
यानी कि जो थोड़ी बहुत गलतफहमी थी वो दूर करने के लिए भी पहुंची थी एक तरह से।
हाँ, मतलब जो उनका मीडिया की तरफ से गलत ये था कि, लेकिन वो बोल रहे थे कि मैंने इस वे में नहीं बोला।
कमेटी की वो चेयरमैन भी थी उसकी, क्या कमेटी के जो तथ्य हैं उन पर भी कोई जिक्र हुआ?
आ, कमेटी का देखो, कमेटी का मामला तो आप छोड़ ही दो, क्योंकि कमेटी पे तो हमने पहले भरोसा करके देख ही लिया, तो आ, कमेटी के बारे में हम कुछ बात नहीं करना चाहते।
अच्छा, एक सवाल और भी है, आज चूंकि यूनिवर्सिटी के बच्चे भी आपके समर्थन में आए थे और एक मार्च निकालना वहाँ चाह रहे थे, वहाँ बताया जा रहा है कि उनको भी मार्च नहीं निकालने दिया गया।
आ, देखो, गलत बात है, क्योंकि आ, अधिकार है, हम आज़ाद भारत में रहते हैं, सब का अधिकार है कि कोई भी प्रोटेस्ट कर सकता है जिसको जो भी चीज़ गलत लगती है। लेकिन स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ तो बड़ा बुरा लग रहा है कि जो हमारे समर्थन में भी आ रहे हैं उनको भी नहीं आने दिया जा रहा, रोका जा रहा है।
लड़ाई लंबी होती दिखाई दे रही है, ग्यारह दिन हो गए हैं, जो पक्ष में आपके समर्थन देने आ रहे हैं वो भी इस बात को मान रहे हैं कि लड़ाई और लंबी लड़नी पड़ेगी तभी न्याय मिलेगा।
जैसा कि सत्यव्रत ने भी आपको बताया है कि हम तो लड़ेंगे और चाहे कितने भी दिन लग जाए हम यहीं हैं।
पुलिस की तरफ से अभी कोई संपर्क किया गया है किसी से बयान देने के लिए?
आ, वो टोटली कॉन्फिडेंशियल है, वो हम ऐसे नहीं बता सकते आपको।
बिल्कुल, ये हमारे साथ में सत्यव्रत कादियान जो अर्जुन अवार्डी भी हैं और sakshi malik के पति थे, और sakshi malik खुद इस बात को कह रही हैं कि लड़ाई कितनी भी लंबी हो उसको यहीं जंतर मंतर पर रहकर लड़ा जाएगा, क्योंकि लड़ाई बड़ी है। ब्रजभूषण शरण जो डब्ल्यू एफ आई के प्रेसिडेंट हैं उनकी गिरफ्तारी तक यहीं डटे रहेंगे, चाहे परिस्थिति कैसी भी हो। दिल्ली से देवेंद्र कौशिक, इंडिया न्यूज़।